लाम लेकूम नमस्ते वेलकुम बाइक तु मैघ कीचन आज की में रेसिपी चीज चिली सेंडवीच ब्रेड पीज़ा जो की बहुत ही बहुत ही बहुत ही हाई-टेश नेक्स है प्लीस चनल को सबस्काइब करें एंड लाइक और कॉमेंट करें तफिस चीज चीली सेंडवीच सबसे पहले हम इन सारे सबजियों को एक साथ मिक्स करेंगे के लिए हम डालेंगे करीब इसमें एक पिंच सॉल्ट कम डाले क्यूंकि आपका चीज में अलजी सॉल्ट होता है इसमें हम डालेंगे वाइट पेपर पावडर करीब एक पिंच और इसमें डालेंगे अपना इटा पेरेट मिक्स में पंट स्लाइस इसमें हम लगाएंगे अपना से दिति नहीं अफ सेखने पेरेसाइं उह प्रप्जी मिक्साइश i8 जाए ब्रेड में लगा लें बहुत ही ईजी और बहुत ही टेस्टी इवनी स्नेक से जो चाय के साथ एक बहुत ही बढ़िया कंबिनेशन है आप साम के सम्में बहुत ही असानी तरीके से बना सकते है इसे अगर आपके पास ओवन है अगर ओवन नहीं तो आप इसे चीज डालें मैं इसमें डो लेड चीज डालूंगा एक नीचे और ऊपर आप चाहे तो अमूल चीज या किसी और चीज भी सेडार चीज भी समाल कर सकते है लेकिन बेतरी मोजलर चीज ही होगा अब इसमें डालेंगे अपना सबजी सबजी आप जितना चाहिए उती बेड पर वेजटेबल को स्प्रेड कर देंगे देख सकते हैं बहुत ही कलरफुल है सबजी आप चाहे तो इसमें स्वीट कॉर्न या फिर कोई दूसरी वेजटेबल भी आप एड कर सकते हैं पनीर आपको पसंदे पनीर एड कर सकते हैं और टमाटो ओनियन एंड ग्रीन सिकम यूज़ कर रहा हूं अब हम इसके ऊपर से डालेंगे अपना चीज एक बार फिर से ताकि इस सब्गी को तोड़ा होल्ड कर ले प्रिएट किया है 225 डिग्री फिलामेंट उपर का ओन है और जैसे हम बेक करेंगे पांच मिनट के लिए यह अलमनियम फोल लगा रखा है इस पर हमने कि आपका ब्रेट जो है श्तिक ना हो तो हम इसमें एरेंज कर लेंगे अपने अच्छे से एरेंज कर लेंगे वन बेग वन करके इसे बेक करना है सिर्फ पांच मिनिट के लिए पांच मिनट हो चुका है अब हम इससे निकालेंगे बाहर हमारा जो ब्रेड पीजा है पूरी तरह से देखिए अब कलर आ चुके ऊपर से बहुत ही कलरफूल यम्मी और बहुत ही रिफ्रेशिंग हाई इसनेक्स है आप चाय के साथ इसका मजा ले तब करने के लिए जैस अब इससे कट मारें इसके ऊपर हम डालेंगे दुछा तरह डालें मिक्स अब एगें और इससे हम सब करेंगे चिली सोस के सब तो हमारा ब्रेट पीजा या चीज चिली सेंड्वीच सर्फ करने के लिए रेड़ी है प्लीज में जैनल को सब्सक्राइब करें एंड लाइक पॉमेंट और सेयर करें थेंक्स पर बाचिंग शेफ़ादन थेकिए हुआ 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 हुआ